पिछले कई महीनों से गैस पाइपलाइन बिछाए जाने से प्रभावित किसानों ने अपनी जमीन और अपना हक पाने दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। वहीं बड़ी संख्या में durg कलेक्ट्रेट पहुँचे किसानों ने नवपदस्थ durg कलेक्टर से मुलाकात की और फरियाद लगाई।
गेल इंडिया लिमिटेड द्वारा मुंबई नागपुर झारसुगुड़ा गैस पाइपलाइन परियोजना हेतु durg जिले के 21 गाँव में गैस पाइपलाइन बिछाने की योजना चलाई जा रही है, जिसमें 21 प्रभावित गाँव के आठ सौ इक्यासी किसानों की खेती की जमीन इस पाइपलाइन से प्रभावित हो रही है, जिसको लेकर प्रभावित किसानों ने एक स्वर में गेल इंडिया लिमिटेड कंपनी का विरोध दर्ज कर अपनी आवाज़ बुलंद की। मगर इसके बावजूद गेल इंडिया लिमिटेड किसानों की आपत्तियों को नज़रअंदाज कर किसानों की भूमि पर पाइपलाइन बिछाने के कार्य को जारी रखा है, जिससे क्रोधित किसानों ने आज durg कलेक्टर से मुलाकात कर अपनी परेशानी बताई। आगामी पंद्रह दिनों में कोई सुनवाई नहीं की जाती तो किसानों ने कहा कि सभी प्रभावित किसान सड़क जाम कर अपना आंदोलन करेंगे। इस संबंध में प्रभावित किसानों ने अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की।
मुंबई नागपुर झारसुगुड़ा गैस पाइपलाइन परियोजना का काम durg durg जिले में चल रहा है। durg जिले के 21 गाँव से लगभग 900 किसानों की इसमें खेत जो है प्रभावित हो रहे हैं। एक साल पहले जो है ये काम शुरू हो गया है। कई किसान विरोध कर रहे हैं, कह रहे हैं बार बार कि हमने दावा आपत्ति की थी और कह रहे हैं किसान कि हमको अपना ज़मीन नहीं देना है, लेकिन इसके बावजूद गेल इंडिया कंपनी के जो सक्षम अधिकारी हैं उन्होंने तमाम दावा आपत्तियों को सीधे से खारिज कर दिया और दबावपूर्वक किसान के खेतों में जो है पाइपलाइन बिछाने का काम तेज़ी से चल रहा है पिछले एक साल से। कई किसान ऐसे हैं जो आरोप लगा रहे हैं कि जो सर्वे हुआ उसमें किसानों की उपस्थिति, बिना किसानों की उपस्थिति के सर्वे किया गया है। फसल नुकसान या इत्यादि जो भी नुकसान खेतों में हुआ है उसका पंचनामा का पावती किसी किसान को नहीं दिया गया है। धारा दस एक के तहत जो मुआवजे की गणना करके सभी किसानों को लिखित सूचना देना है, वो लिखित सूचना durg जिले में कहीं नहीं दी जा रही है। बस मौखिक रूप से बताया जा रहा है किसान को कि आपका ज़मीन का इतना नुकसान हुआ है और सहमति पत्र में साइन करवाया जा रहा है और फसल नुकसान की तो कहीं कोई बात हो ही नहीं रही है। आप चले जाइए ढौर, सॉरी, आप चले जाइए हर्रा रौता, वहाँ छः महीने पहले पाइपलाइन डल चुकी है और किसानों को मुआवजा अभी तक नहीं मिला है। हमारे साथ बागडूमर, बोड़ेगांव, ननकट्टी के किसान आए हुए हैं जो अभी फ़िलहाल पाइपलाइन के काम को रोक के रखे हैं। वो कह रहे हैं कि हमको अपनी ज़मीन नहीं देना है। इसके पहले भी हम जो है आज से तीन महीना पहले आए थे और उस समय कलेक्टर माननीय पुष्पेंद्र मीणा जी थे, उनको भी हमने ज्ञापन दिया था और निवेदन किया था कि ये अधिसूचना जो जारी हुई है इसे रद्द किया जाए, लेकिन उनके द्वारा कोई भी संज्ञान नहीं लिया गया। उल्टा जो एस डी एम रावटे जी किस गांव में आए थे बोड़े गांव, और खुद संजय जी हमारे किसान भाई हैं, उनके साथ जो है दुर्व्यवहार दुर्व्यवहार हुआ था और किसी प्रकार का कोई रोक नहीं किया। आज भी काम जो है गेल इंडिया कंपनी एकदम तानाशाही तरीके से कर रही है। किसान बार बार बोल रहे हैं कि भाई हमारे खेत को नुकसान मत करो, लेकिन वो मनमाने तरीके से किसान को दबाते हुए, डराते हुए अपना पूरा काम कर रहे हैं। आज पुनः हम माननीय कलेक्टर को ज्ञापन दिए हैं और उनसे निवेदन किए हैं कि यदि पंद्रह दिन के अंदर हमारी मांग पूरी नहीं होती है तो हम चक्का जाम करेंगे।
मैं बोड़े गांव से आया हूँ, किसान संजय कुमार ताम्रकार। गेल इंडिया पाइपलाइन बिना सहमति के, बिना कोई ये मुआवजा दे, बिना कुछ परमिशन के किसान से दस दस फीट गड्ढा खड़ी फसल में काम चालू है ओखर। और लगातार दो महीना से ओखर हमन प्रयास रहथन एकर काम रोके बर, तेमा कुछ प्रभाव नहीं पड़त है। किसान से बिना सहमति खड़ी फसल खराब करत है। कलेक्टर ऑफिस में आन कोई बात बन जाए करके।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.